जी, मैं Mukesh Singh, MLM success coach, motivational speaker, published author and YouTuber, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आज के वीडियो में, जिसमें मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं धोनी MOVIE की टेन LEARNINGS। जी हां, आप लोगों ने देखी होगी M.S DHONI पर आधारित एक बहुत ही शानदार फिल्म, जिसमें से आज की टेन LEARNINGS ली गई हैं। लेकिन दोस्तों, मैं आगे बढ़ूं उससे पहले चाहूंगा आप लोग यदि पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो एक बार इसे जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए, जिससे आने वाले और भी वीडियोस आप लोगों को मिल सकें। मैं आपको बता देता हूं आगे मैं और कौन-कौन से वीडियोस आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूं। अभी इसके बाद मैं आप लोगों के लिए लेके आऊंगा सुल्तान MOVIE की टेन LEARNINGS। उसके बाद में फिर मैं लेके आऊंगा आप लोगों के लिए इकबाल MOVIE की टेन LEARNINGS। उसके बाद फिर मैं आप लोगों के लिए लेके आऊंगा उरी द सर्जिकल स्ट्राइक की टेन LEARNINGS। उसके बाद में दोस्तों मैं आप लोगों के लिए लेके आऊंगा लक्ष्य की टेन LEARNINGS। यानी ये वो मूवीज हैं जिनकी टेन LEARNINGS मैं भी आप लोगों के लिए लेके आने वाला हूं। उसके बाद में फिर मैं एक सीरीज स्टार्ट करने वाला हूं आप लोगों के लिए, आपकी सक्सेस के लिए एपीजे कलाम साहब की लाइफ की टेन LEARNINGS। उनके बाद में फिर मैं आपको बताऊंगा अमिताभ बच्चन की लाइफ से हम लोग क्या-क्या सीख सकते हैं, हम वॉरेन बफे की लाइफ से क्या-क्या सीख सकते हैं, हम बिल गेट्स की लाइफ से क्या-क्या सीख सकते हैं, हम लोग जानेंगे इलॉन मस्क के बारे में, उनकी लाइफ से हमने क्या-क्या सीख सकते हैं, हम रतन टाटा जी की लाइफ से क्या-क्या सीख सकते हैं। ये सारी चीजें आप लोगों को मिलने वाली हैं इन सब कामयाब लोगों की लाइफ से, सचिन तेंदुलकर की लाइफ से, अमिताभ बच्चन की लाइफ से, इन सब लोगों की लाइफ से आपको बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेंगी इस चैनल के माध्यम से। यदि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को हिट करेंगे तो, क्योंकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे ही तब जब आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को हिट करेंगे। तो दोस्तों चलिए अब ज्यादा विलंब न करते हुए आज हम जानते हैं धोनी MOVIE की टेन LEARNINGS, जिसमें सबसे पहली लर्निंग आती है दोस्तों, चेज योर ड्रीम। अपने सपने का पीछा करिए। सबसे पहले एक सपना बनाइए और उस सपने का पीछा कीजिए। आपने देखा धोनी MOVIE में, धोनी ने सबसे पहले एक सपना बनाया कि उसे इंडिया में, इंडिया लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर उसको इंडिया की टीम में क्रिकेट खेलना है, और फिर उसने उस ड्रीम को पूरा करने के लिए पूरी की पूरी ताकत लगा दी। फिर उसने अपने ड्रीम को चेज करने के लिए पूरी जान लगा दी। तो दोस्तों हमें भी किसी भी फील्ड में यदि सक्सेसफुल होना है तो सबसे पहले हमें अपना एक ड्रीम बनाना चाहिए और फिर ड्रीम को चेज करना चाहिए। हमें हिम्मत हार के बैठना नहीं है, ड्रीम का पीछा करना है, और जब तक ड्रीम पूरा ना हो जाए जब तक थक हार के बैठना नहीं है। तो ये थी पहली लर्निंग जो हमें मिलती है धोनी MOVIE के माध्यम से। दूसरी चीज धोनी MOVIE से हमें सीखने को मिलता है पेशेंस एंड डिसिप्लिन। आपने देखा होगा धोनी MOVIE में कितना डिसिप्लिन, बाप रे बाप। आपने सिर्फ धोनी MOVIE में ही नहीं, वैसे भी आपने धोनी को देखा होगा हाउ डिसिप्लिन्ड ही इज।
कितना डिसिप्लिन है, कितना कूल है। और इसीलिए आपने देखा होगा कि लोग धोनी को बोलते हैं कूल, मिस्टर कूल, है ना, माही द कूल, मतलब बहुत ही शानदार। तो पेशेंस बहुत है, पेशेंस बहुत है धोनी के अंदर, और इसीलिए लोग धोनी के पेशेंस की जो है दाग देते हैं। तो पेशेंस हमें सीखने को मिलता है धोनी MOVIE से, जिस तरीके से उन्होंने काम किया और लाइफ में सक्सेस हासिल की। तो हमें भी पेशेंस रखना चाहिए और डिसिप्लिन में रहना चाहिए। तीसरी चीज, हमेशा बेशक छोटे से शुरुआत करो लेकिन लक्ष्य बड़ा बनाओ। धोनी MOVIE से जो तीसरी चीज सीखने को मिलती है, छोटे से शुरुआत करो, बेशक छोटे से शुरुआत करो, लेकिन लक्ष्य हमेशा बड़ा होना चाहिए। ये आप लोगों ने देखा भी होगा धोनी MOVIE में, धोनी ने जो स्टार्टिंग की वो जस्ट एक छोटी सी स्टार्टिंग थी, लेकिन फिर लक्ष्य कितना बड़ा बनाया। वैसे ही हमें भी लाइफ में बड़े लक्ष्य बनाने चाहिए, बड़े गोल्स बनाने चाहिए और उनके लिए हमें काम करना चाहिए। तो ये तीसरी सीख हमें मिलती है कि बड़े लक्ष्य बनाइए, बेशक शुरुआत चाहे आपकी छोटी क्यों ना हो। अब चौथी चीज, जो चौथी चीज जो हमें सीखने को मिलती है, दैट इज हार्ड वर्क। जी हाँ, हार्ड वर्क। हार्ड वर्क का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। आपने तो धोनी MOVIE ध्यान से देखी होगी तो उसमें धोनी का हार्ड वर्क भी देखा होगा, चाहे वो एज ए रेलवे, जब रेलवे में एज ए टीटीई जब जॉब किया तब आप हार्ड वर्क देखिए, या फिर जब उसने मैदान के ऊपर आकर के अपनी प्रैक्टिस की, अपना खेलना चालू किया, तब धोनी का हार्डवर्क देखिए। तो हार्डवर्क बहुत इंपॉर्टेंट है, बिना हार्डवर्क के सक्सेस नहीं मिल सकती। दोस्तों इसके बाद जो पांचवी सीख जो हम लोगों को मिलती है धोनी से वो है, हर फेल्योर से सीखिए। Learn from every failure. जितनी भी असफलताएँ जीवन में आपको मिलती हैं, हर असफलता से कोई ना कोई सीख मिलती है। हमें उस सीख से सीखना है, हमें उस असफलता से सीखना चाहिए, उस फेल्योर से हमें लर्निंग लेनी चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और आपने देखा होगा धोनी जितनी भी जगह पे असफल हुआ, उसने किसी को क्रिटिसाइज नहीं किया, उसने किसी को आ, मतलब ये नहीं बोला कि उसकी वजह से ऐसा हो गया है। आपने एक वाक्य देखा होगा जिस वक्त धोनी का सिलेक्शन नहीं हुआ और सब लोग बड़े निराश थे, धोनी को नहीं लिया, सब लोग बड़े निराश हैं और सब लोगों को लग रहा है धोनी के साथ गलत हुआ है, लेकिन धोनी क्या बोलता है, चलो पार्टी करते हैं। किस बात के लिए? कि क्योंकि आज हमें पता चल गया अभी हमें और इंप्रूवमेंट करना है। देखा आप लोगों ने, जिस वक्त वो धोनी अपने दोस्तों को बोलता है चलो आज पार्टी करेंगे, दोस्त बड़े निराश थे, बोलता है नहीं आज हम पार्टी करेंगे। बोले क्यों? क्योंकि आज हमें पता चल गया कि अभी हमें और मेहनत करनी है। कमाल कमाल बॉस, इट इज called an attitude. सच में मतलब I get मतलब I get emotional on seeing all these things. मुझे भी, मैं भी बड़ा भावुक हो जाता हूँ जब मुझे इस तरीके की बड़ी शानदार चीजें जब सीखने समझने को मिलती हैं। क्या मतलब क्या एटीट्यूड था यार, ऐसा एटीट्यूड होना चाहिए कि फेल हो जाओ ना तो किसी के ऊपर आरोप प्रत्यारोप मत करो, फेल हो जाओ ना तो सीखो उससे कुछ। कमाल कमाल की चीज दोस्तों इस MOVIE से हमें सीखने को मिलती है। इसके बाद में दोस्तों छठवीं चीज जो सीखने को मिलती है हमें, right decision at the right time. Yes, right decision at the right time. आपने देखा होगा धोनी MOVIE में, आ, चाहे वो कैप्टनशिप को लेकर के कुछ डिसीजंस हो, चाहे वो जॉब छोड़ने का डिसीजन, धोनी ने जिस वक्त जो करना चाहिए था उस वक्त वो डिसीजन लिया, चाहे फिर वो फैमिली को पसंद था या नहीं था, फैमिली को पसंद नहीं था फिर भी जॉब छोड़ दी। इसके बाद में आपने देखा होगा जिस वक्त कैप्टनशिप में कुछ प्रॉब्लम चल रही थी और धोनी ने बोला नहीं मुझे ये लोग चाहिए नहीं टीम के अंदर, उसे दिखाई दे रहा था कि ये लोग उतनी मेहनत नहीं कर पा रहे, तो धोनी ने सिंपली क्या किया, उनको बिल्कुल फिर किसी चीज की टेंशन नहीं की और फिर एकदम से उस टाइम पे जो उसको डिसीजन करना चाहिए था जो टीम की सक्सेस के लिए अपने देश के लिए, उसने वो किया। तो right decision at the right time is very much important, जो बड़ा सीखने को मिलता है धोनी MOVIE से। दोस्तों इसके बाद में जो सातवीं चीज सीखने को मिलती है, फैमिली की और फ्रेंड्स की सपोर्ट लीजिए। जी हाँ दोस्तों, फैमिली की और फ्रेंड्स की सपोर्ट हमें लेनी चाहिए, हमें लाइफ में सपोर्ट लेनी चाहिए बॉस, सपोर्ट बिल्कुल सपोर्ट लीजिए। लाइफ में सक्सेस के लिए support is very much important. और यहाँ फैमिली की सपोर्ट, फ्रेंड की सपोर्ट हमें देखने को मिलती है किस तरीके से धोनी को आगे बढ़ने में मदद की। तो आप भी जिस फील्ड में काम कर रहे हो आपकी भी फैमिली सपोर्ट, फ्रेंड सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। सपोर्ट लीजिए और सपोर्ट दीजिए, not only in position of just taking support. मैं बोलता हूं दोस्तों सपोर्ट लीजिए भी और सपोर्ट दीजिए भी, दोनों ही चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में दोस्तों जो अगली चीज हम लोगों को सीखने को मिलती है, that is take risk to fulfil dreams. Risk लीजिए, ड्रीम्स को फुलफिल करने के लिए रिस्क लीजिए। रिस्क लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक आप लाइफ में रिस्क नहीं लोगे ना, जब तक आपको लाइफ में ड्रीम्स फुलफिल कर ही नहीं सकते। तो ड्रीम्स को फुलफिल करने के लिए रिस्क लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगली सीख जो हमें मिलती है धोनी MOVIE से, that is सीख नंबर नौ, सिंप्लिसिटी एंड हम्बलनेस। हमने देखा कि कितना सिंप्लिसिटी है धोनी के अंदर, कितनी विनम्रता है उनके अंदर, और वो कैरेक्टर में हमने देखा धोनी MOVIE के अंदर कि सिंप्लिसिटी और हम्बलनेस कितनी है। और लाइफ में सक्सेस होने के लिए भी सिंप्लिसिटी एंड हम्बलनेस दोनों चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और हमें लाइफ में आगे बढ़ने के लिए सिंपल भी होना चाहिए, इसीलिए कहा जाता है simple living and high thinking. और दूसरी चीज, हमें विनम्र होना चाहिए, हमें पोलाइट होना चाहिए, हमें विनम्रता दिखानी चाहिए।
और last but not the least, जो दसवीं चीज, जो दसवीं सीख हमें मिलती है धोनी MOVIE से, that is inner motivation is very much important for success. हमारे अंदर से मोटिवेशन आना चाहिए, हम अंदर से मोटिवेट होने चाहिए। Inner motivation is very much important. अंदर से एक जुनून आना चाहिए, यस मुझे कुछ करके दिखाना है, मुझे कुछ करना है। ये वाला जब मोटिवेशन जब अंदर से आता है ना, then only you work for fulfil your dreams, then only you can get success. तो अंदर से मोटिवेशन आना चाहिए, yes I have to do something, I will do something, तब मजा आता है दोस्तों। तो ये शानदार टेन LEARNINGS आज हम लोगों ने सीखी, आज हम लोगों ने देखी धोनी MOVIE से। मुझे उम्मीद है आप लोग इन LEARNINGS को अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट भी करोगे, बेहद सफल भी होगे और अपने ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर भी करोगे। मुलाकात होगी आप लोगों से अगले नई वीडियो में एक नई शानदार MOVIE की LEARNINGS के साथ। तब तक के लिए सभी को नमस्कार।